Hello everyone, welcome to IFAS. तो आज के सेशन में हम बात करेंगे कि IIT JAM 2022 का जो एग्ज़ाम है वहाँ पर mathematics के लिए टोटल नंबर ऑफ कितने सीट्स हैं। तो एक बार देखेंगे नंबर ऑफ सीट्स कितने हैं, उसके साथ साथ हम देखेंगे किस IIT में कितने सीट हैं। तो चलिए हम अपना डिस्कशन स्टार्ट करते हैं ताकि आपको पता चल सके कि जिस IIT के लिए आप फाइट कर रहे हैं उस IIT में कितने नंबर ऑफ सीट्स हैं, उसके अकॉर्डिंग आप अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कर सकें। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि किस IIT में कितने सीट्स होंगे, उसके बाद हम देखेंगे टोटल नंबर ऑफ सीट्स जिसके लिए आप फाइट करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने क्या किया है, इसे तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया है, इंस्टीट्यूट, प्रोग्राम और नंबर ऑफ सीट्स। तो चलिए वन बाय वन देख लेते हैं किस IIT में आपको कौन सा प्रोग्राम मिल सकता है और उस प्रोग्राम के लिए कितने नंबर ऑफ सीट्स होंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं IIT भिलाई। तो IIT भिलाई में आप एमएससी फोर्थ सेमेस्टर वाला प्रोग्राम आपको मिलेगा, जहां पर टोटल नंबर ऑफ सीट्स की बात करें तो 12 होगा। IIT भुवनेश्वर की बात करें तो वहां पर आपको मिलेगा ज्वाइंट एमएससी पीएचडी और यहां पर टोटल सीट्स होगा 24। अब बात कर लेते हैं IIT बॉम्बे। सो IIT बॉम्बे में दो तरह के कोर्सेज अवेलेबल हैं, एक तो एमएससी जो चार सेमेस्टर वाला होगा, सो एमएससी के लिए टोटल 38 सीट्स अवेलेबल हैं। और बात कर ले एमएससी पीएचडी डुअल डिग्री, तो इसके लिए यहाँ पर टोटल 15 सीट्स अवेलेबल हैं। तो इस तरह हम बोल सकते हैं IIT बॉम्बे में 38 प्लस 15, मतलब आप बोल सकते हो 53 सीट्स अवेलेबल हैं, जो कि आप बीएससी के बाद IIT JAM exam crack करके IIT बॉम्बे में जा सकते हो। इन 53 सीट्स के लिए आप वहां पर फाइट कर सकते हो। ठीक है, अब बात कर लेते हैं IIT दिल्ली। तो IIT दिल्ली में एमएससी फोर्थ सेमेस्टर वाला ही प्रोग्राम अवेलेबल है और यहाँ पर अगर नंबर ऑफ सीट्स की बात किया जाए कितने सीट्स हैं, तो आप देखोगे एक बड़ा नंबर है, यहाँ पर 68 सीट्स अवेलेबल हैं, जो कि आप इन 68 सीट्स के लिए फाइट करके IIT दिल्ली तक पहुंच सकते हो। ठीक है, अब बात कर लेते हैं IIT धनबाद की। तो IIT धनबाद में भी एमएससी फोर्थ सेमेस्टर वाला प्रोग्राम अवेलेबल है और यहाँ पर टोटल 55 सीट्स अवेलेबल हैं, जो कि एक अच्छा खासा नंबर है। ठीक है, अब बात करते हैं IIT गांधीनगर। तो IIT गांधीनगर में एमएससी फोर्थ सेमेस्टर वाला प्रोग्राम है, टोटल नंबर ऑफ सीट्स यहाँ पर है 38। अब आगे बढ़कर चलते हैं हम IIT गुवाहाटी की तरफ, जहां पर आपको मिलेगा एमएससी फोर्थ सेमेस्टर वाला प्रोग्राम और टोटल नंबर ऑफ सीट्स 60 है, ये भी एक अच्छा खासा नंबर है। फिर हम बढ़ जाएंगे आगे, जो कि आगे है IIT हैदराबाद। तो IIT हैदराबाद में भी फोर्थ सेमेस्टर वाला ही प्रोग्राम है और यहाँ पर सीट्स की बात करें तो 25 सीट्स अवेलेबल हैं। ठीक है, अब बढ़ते हैं बाकी आईआईटीज़ के बारे में भी देख लेते हैं कहाँ पर कितनी सीट्स अवेलेबल हैं। तो हम बात कर लेते हैं IIT इंदौर की। तो IIT इंदौर में एमएससी फोर्थ सेमेस्टर वाला प्रोग्राम अवेलेबल है, जहां पर आप देखेंगे 20 सीट्स हैं। IIT जोधपुर में भी एमएससी फोर्थ सेमेस्टर वाला प्रोग्राम है और टोटल नंबर ऑफ सीट्स 30 है। IIT कानपुर की बात करें तो IIT कानपुर में एमएससी फोर्थ सेमेस्टर वाला प्रोग्राम और नंबर ऑफ सीट्स जो कि है 49, एक अच्छा खासा नंबर है।
IIT खड़गपुर की बात करें तो ज्वाइंट एमएससी पीएचडी है यहाँ पर, जहाँ पर आपको 38 सीट्स मिल जाएंगे। IIT मद्रास में भी एमएससी फोर्थ सेमेस्टर वाला है, जहाँ पर 49 सीट्स मिलेंगे। IIT मंडी भी एक अच्छा खासा नंबर दे रहा है। आई नंबर ऑफ सीट्स की बात करें जहाँ पर आपको टोटल 50 सीट्स मिल जाएंगे, ठीक है। और IIT पलक्कड़ की बात करें तो जहाँ पर 21 सीट्स मिलेंगे। IIT पटना में 30 सीट्स मिल जाएंगे। तो ये सभी लगभग एमएससी फोर्थ सेमेस्टर वाले प्रोग्राम की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर। फिर आ जाते हैं IIT रुड़की, तो IIT रुड़की में आपको 38 सीट्स मिल जाएंगे। IIT रोपड़ में आपको 25 सीट्स मिलेंगे और IIT तिरुपति में आपको 15 सीट्स मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपने देख लिया टोटल 19 IITs हैं जहाँ से आप एमएससी मतलब IIT JAM के बाद अगर MATHEMATICS से कर रहे हो तो IIT JAM के बाद इन IITs में आप एडमिशन ले सकते हो। और एक IIT और है जो कि है IIT BHU। IIT BHU में MATHEMATICS का कोर्स अवेलेबल नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर आपने देख लिया होगा तो ये सारी IITs हैं जिन जहाँ पर आप IIT JAM exam clear करने के बाद एडमिशन ले सकते हो। तो आपने IIT वाइज आपने देख लिया है किस IIT में कितने सीट्स अवेलेबल हैं। अब बात कर लेते हैं कि मैथ्स में टोटल नंबर ऑफ पूरे IITs को मिलाकर कितने सीट्स अवेलेबल हैं। तो एक अच्छा खासा नंबर है जो कि 700 है। मतलब आपके पास अगर आप IIT JAM 2022 के लिए प्रिपेयर करें तो आपके पास ये 700 सीट्स अवेलेबल हैं। इन 700 सीट्स में से आपको एक सीट चाहिए। तो अब आपको क्या करना होगा, अब आपको उसके अकॉर्डिंग आपको प्रिपेयर करना होगा ताकि आप IIT में अपनी एक सीट पक्की कर सकें। सो, आज के सेशन में हम यहाँ पर ही रुकेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो आपको क्या करना होगा, वीडियो को लाइक करना होगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो आप सभी हमारे साथ जुड़े रहे, इसके लिए thank you so much and happy learning.